नवस्कार दोस्तों तो यहां तक की जो डीजैन है वो मैंने आपको बना कर बता दिये अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो इसके लिंक डिस्क्रिप्शन दी हुई है अब वहां जाकर देख सकते हैं अब आपको इससे आगे की डीजैन के बारे में बात करूंगा और आप दुर्वाज से यहां पर दो रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर यहां पर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर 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 यह पर 7 रसी उठाकर 1 रसी दबानी है उसके बाद मिया पर 7 रसी उठाकर 5 रसी दबानी है फिर 3 रसी उठाकर 5 रसी दबानी है फिर 3 रसी उठाकर 5 रसी दबानी है उसके बाद 3 रसी उठाकर 5 रसी दबानी है फिर 3 रसी उठाकर 5 रसी दबानी है फिर 3 रसी उठाकर 5 रसी दब लगा लें तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में आगे की जो डीजैन है उसके बारे हम बात करूँगा तो इस गुंडी को लगाने से लगाने के बाद में यह जो दूसरे साथ की जो गुंडी है इसको भी हम लगा लगे तो अगर आप मेरे चैनल पर पे पहुंचे और आप उसको देख कर आसाने से चारवाई बनना सीख सकें तब इससे आगे शुरॉत में एक रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर यहां पर पांच रसी उठाकर पांच रसी दबानिये और आगे तीन रसी उठाकर पांच रसी दबानिये फिर साथ रसी उठाकर यहाँ पर पांच रसी दबानिये फिर पांच रसी उठाकर पांच रसी दबानिये और आगे साथ रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबानी है उसके बाद में पांच रसी उठाकर पांच रसी दबानी है फिर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबानी है और लाश्ट की जो एक रसी इसको उठाकर यह जो गुंडी है इसको में इस प्रकार से लगा देना है तो इस गुंडी को लगने के बाद में इसको दूसरी साइड में खींच लेंगे और दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको इस प्रकार से लगा लेंगे तो अब इसको लगने के बाद में ये रसी इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे और इस रसी को टाइट करने के बाद में ये जो रसी इसको थोड़ा पास में चिप गएंगे और फिर जो आगे की रसी है उसको चला कर बताऊँगा तब सरवाज से 5 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है फिर 5 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है फिर यहां पर 1 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है फिर 5 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है यहां पर 5 रसी दबा कर 4 रसी उठानी है फिर यहां पर 5 रसी दबा कर 5 रसी उठानी है फिर 5 रसी दबा कर 4 रसी उठानी है फिर यहां पर 5 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है उसके बाद में यहां पर 5 रसी दबा कर 3 रसी उठानी है फिर एक रसी दबाकर तीन रसी उठाने है उसके बाद में पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाकर लश्ट की जो पांच रसी है इसको दबाकर यह जो गुंडी है इसको बना लेना है इस प्रकार से तो इस गुंडी को इस प्रकार से बनाने के बाद में थोड़ा टाइट कर ल और इस रसी को थोड़ा पास में चिपकाएंगे ऐसे अब आगे की डिजैन के बारे में बात करूंगा तो अब सुरुआत से चार रसी दबा कर तीन रसी उठानी है फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठानी है फिर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठानी है फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठानी है, फिर यहां पे पांच रसी दबा कर तीन रसी उठानी है, और तीन रसी दबा कर तीन रसी उठानी है, और लाश्ट की जो चार रसी इसको दबा कर यह जो गुंडी है, इसको में इस प्रकार से लगा लेंगे हbere savon detached एक तरीके से को है इस कुन्डी को लगाने के बात में कि अब इस रशी को दूसरी आड में खीच और दूसरे सेट की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इसको लगाने के बाद में अब इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे और यह रसी इसको थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से अब इसको आगे बनकर बताऊंगा तो अब सरवात से तीन रसी दबा कर तीन रसी उठानी है फिर पांच रसी दबा कर पांच रसी उठानी है और यहां पर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठानी है यहां से उसके बाद में पांच रसी दबा कर तीन रसी उठानी है फिर पां पांच रसी दबाकर तीन रसी उठानी है और आगे इसी प्रकार से पांच रसी दबाकर तीन रसी उठानी है यहां पर डबल गुंडी लगाएंगे ताकि थोड़ी बहुत जगा रहे यह बीच में वह ना रहे और यह जो डोरी है इसके यह जो है साथ में एक सीध में हो जाएं अब हम दूसरे साइड़ी जो गुंडी है इसको भी लगा लेंगे इस तरीके से इसको लगाने के बाद में अब इसको थोड़ा पास में सब्सक्रा ओर कर सब्सक्राइब और उठाएंगे गश्राण ओग के है सब्सक्राइफ सब्सक्रा और यहां पर आगर पांच तुपला तीन रसी उठाएंद गे Shidlexe को अब यहां पर पककर चलिए और नर्हा था तीन रसी उथाएंगे फिर 5 न सी दबाकर 5 न सी उथाएंगे उसके बाद में 5 रसी दबाकर 3 न सी उठाएंगे फिर 6 으 जो गूंडी एयंगे अपने इसको लगा लेंगे कि अब इस गुंडी को लगने के बाद में इसको लगने के बाद में है है इस प्रकार से इसको लगने के बाद में अब इस रसी को थोड़ा पास में चिपकाएंगे अब जो यह आगे की डीजाइन है इसको आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि सरवाद में एक रसी दबाकर तीन रसी उठाई फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाई फिर यहाँ पे एक रसी दबाकर तीन रसी उठाई फिर यहां पे 5 रसी दबा कर 3 रसी उठाई, यहां पे 5 रसी दबा कर 7 रसी उठाई, और 5 रसी दबा कर 7 रसी उठाई, अब यहां पे 5 रसी दबा कर 3 रसी उठाई, उसके बाद में 5 रसी दबा कर 3 रसी उठाई, यहां पे 1 रसी दबा कर 3 रसी उठाई, फिर यहां पे 5 रसी इसको दबाकर यह जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे तो इस गुंडी को लगाने के बाद में अब इस तरशी को हम दूसरे साइड में खीच लेंगे और इस सैट की अब हम सरवाथ से तीन रसी उठआएंगे, फिर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर यहां पर तीन रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे यहां पर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबा कर छर रसी उठाएंगे और पांच रसी दबा कर फिर छर रसी उठाएंगे फिर यहां पर पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, यहां पर भी पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, फिर तीन रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, उसके बाद में पांच रसी दबाकर तीन रसी उठाएंगे, और फिर पांच रसी दबाकर जो लास्ट की तिन रसी इसको उठाकर यो गुंडी है इसको प्रकार से लगा लेंगे के इस तरीके से के इस मैं को लगाने के बाध पूंदा लिए है कि व इसको भूलत Kollegin भंट के तार है को सबने हैं को अध्ल में इस उसको दोड़ा पंगेstat के इस तरह रही है। तब सरवासै है दो रसे उठाकर कर फिर तींस उठाकर पांच रसी उठां के फिर तेंस दो डॉ कि कसो पर नीधिकों कि फीर्ट Κ रशी मत पान्च आइंगे इस्के बाद में याह पर पॉच सूथिंट e फिर प्रकार से लगा लेंगे इस प्रकार से लगा लेंगे और इसको ताइट करने के बाद यह जो रसी है इसको दूसरी साइड में खीच लेंगे अब इस साइट की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे और इसको इस प्रकार से लगाने के बाद में यह जो रसी है बने इसको हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे यहां से इस तरीके से अब आगे की बात करें, तो शरुवात में एक रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे, फिर तीन रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे, फिर यहां पर पांच रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे, फिर यहां पर तीन रशी उठाकर पांच रशी दबाएंगे, फि उसके बाद में आपे पांच रसी उठाएंगे इस तरीके से और आगे की जो पांच रसी है इसको दबाएंगे फिर तीन रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे उसके बाद में तीन रसी उठाकर पांच रसी दबाएंगे उर लाश्ट की एक रशी उठा कर यह खुंडी है इसके हम इस मिलगा लगा लगी तो आप देख सकते हैं जो मेरी चैन है इसको खुझार कर Rexx R Days लगा लगी इसको इस प्रकार से लगा ने के बाद में इस रशी को थोड़ा पास में चिपका लगी इस तरीके से और फिर मिसको आगे बढ़ाएंगे तब जरवाद से पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे फिर यहाँ पे पांच रसी दबा कर तीन रसी उठाएंगे इाँ पर एक स्सक्रावाब कर सी नद्य उठाएंगे फिर याँपे हमार पांच नद्य स्टामी और फिर थे याँज चीछ टाने है यहांपे और कि पांच कि अज यहांज फिर यहांब यहांपे तीन द्यूरश यूठाएंगे फिर तीन रशा हउटाएंगे फिर यहां पर फाउस जो गुंडी है इसको मैं इस प्रकार से लगा लेंगे तो इस गुंडी कर इस प्रकार से लगाने बान भर रस्त को दूसरी इंड में कहीं च लेंगी और एसंट की जुपाइब गोंडी है》 इसको इस प्रकार से लगा लेंगे और यह जो रसी सो इसको पंद। आज आपको यहां तक कि जो डीजाय में वह बणा कर बताऊस अगले पाट में आपको यह चार पाइप मैं पूरी करके दिखा दूगा पूरी 4 पाइस में अगले बाइड में कर दूगा तो आप देख सकते हैं इस परकार से त्यार हो गई हैелен लिग द्यार कि प 3 सबीद्वर करें वीडियो प absolutely हैना लिप ein